हेलो एवरिवान मैं हूँ सायमा एडियार वाचिंग साइंस टूटोरियल की पिवर स्टडी टू नैक्स लेवल सो स्टूडेंट्स हम पढ़ रहे थे अर्लिर अटेम्ट टाफ क्लासिफिकेशन आफ प्रियाडिक एलिमिन्ट सो अर्लिर अटेम्ट जो अभी तक हम पढ़ से साथ नहीं है persean यह उसको पढ़ेंगे कि方 हम यह को पढ़ेंगी क्यास जो आगी मडियृ प्यॉडब बनाया था जो केशन दी थी elements की वह इसके basis पर है किसके basis पर है लॉथर मेयर कव के basis पर है तो टोडेश ट्रापिक अफ डिसकेशन इस लॉथर मेयर कर आज हम लॉथर मेयर कव के बारे में थुड़ा सा जान लेते हैं एंड नेक्स हम पढ़ेंगे जो जो कहा है मेंडी प्रेडिक टेबल अब लॉथर नेक्या किया था एक गły plot की थी बट्वीन अटोमीक वेट अड़्ामी को अलई भॉ हम देखते हैं उसने कैसा plot graph किया था graph plot किया था यह आ गया हमारे पास atomic value atomic value अलोओं दावाइय एक्सिस अलोओं दाखेक्स एक्सिस आ गया हमारे पास atomic weight अब गयाध है डिफेंट्स एलमिंट को रिंज किया और इस करव को पढ़ने से पहले हमें एक छोड़ा सा concept पढ़ लेते हैं that is mass हम जानते हैं कि जो हमारे पास mass होता है mass is directly proportional to volume अगर mass increase होगा तो हमारे पास volume भी क्या होता है increase होता है most of the things में देखते हैं कि जैसे मारे पास mass बढ़ेगा तो volume भी बढ़ती है बड़ अगर हमारे पास in elements का mass बढ़ेगा यह जो elements उसने range किये तो हमारे पास volume नहीं बढ़ेगी ठीक है जो हम कैसे कह सकते हैं कि volume नहीं बढ़ेगी volume बढ़ेगी लेकर periodically बढ़ेगी और जो increase होगी वह भी बहुत ही small amount में होगी ठीक है in the case of elements आप हम देखते हैं समझते हैं installation को कि कैसे होता है यह हमारे पास element lithium sodium potassium अब देखो यह ग्राफ के कहता है इसने elements को रेंज के अकार्डिंग टू दियर increasing atomic masses lithium sodium potassium rubidium and calcium अब जैसे जैसे हमारे पास atomic mass बढ़ेगा atomic weight बढ़ेगा जो volume है वह भी increase होगे volume इतनी जदा हम कह सकते हैं another word से भी कह सकते हैं कि volume increase नहीं होगी क्यों हम कहते हैं कि volume increase नहीं होगी देखो जो volume increase हो रही है वो हो रही है periodically कौन से हो रही है किस तरह से होगी periodically इसे कुछ प्रावलों मारी है लिखा नहीं जा रहा है तो हमारे पास मैंने क्या कहा कि volume increase हो रही है periodically कैसे यह प्रियोडिकली का मीनिंग क्या होता है सबसे पहले हम यह देखते हैं देखो जैसे हमारे पास डेज होते हैं अगर हम को यह सब्सक्राइब मंडे अब जो मारे पास मंडे है मंडे वीक में रपीट होता है आफ्टर six days आपके पास मंडे अगेन आएगा यह हो गया कि मंडे आ रहा है प्रियोडिकली और हम कहें कि कोई मांत जैसे कि आपके पास जैनरी जैनरी अफ्टर 11 वन वह भी रपीट होगा यह जो इंक्रीज होते हैं इस इंक्रीज को हम कहते हैं प्रियोडिकली यह जो डे आ रहें देट इस मंडे आरी जो मंत आ रहा हम यह भी कह सकते हैं कि प्रियोडिकली आ ठीक है प्रियोडिकली का मीनिंग समझ आया होप आपको पता चला होगा तो ऐसे ही जो एलिमेंट से इनमें जो इंक्रीज होती है वह इंक्रीज कैसे होती है वह इंक्रीज होती है प्रि उसके दकाद फिर से फौ्ल डॉन फिर इंक्रीज हो फिर फौल्ड ड fish और यह जो ड्ग्रीरीज हो रहा है कावरा है इंकरीज और ड्ग्रीजस को पल्यूरीझ इस वाल्यूम है वह कहीं है की वह सही रहती है यह इफ बढ़ ही नहीं रहा हैं ऐसे ठामिक स्क्राइब के साथ सिर्फ मार्स उपर ही जा रहा है बटकी जो पीक है उपर पहुंचने के बाल वापस से फिर नीचे आती है बट यह जो होती है यह इंक्रीज बहुती समाल करें फॉल नीचे आए फेर उपर की अभी सेकंड फीक से थोड़ी सी ज्यादा यह निक्रीज हो रही है लेकिन को समाल हमोट में हो रही है फिर फारल्ल नीचे थे फिर उपर बीडियम फुरगिटी फिर पिक इस हम यह कह सकते हैं कि विद इंक्रीजिंग टॉमिक वीट आड़ टॉमिक मास तर चेंज इन वाल्यूम इस प्रियोर्टिकली क्या हो रही है हमारे पास चेंज वाल्यूम वह रही है प्रियोर्टिकली दो फॉलिंग अब्सरवेशन कें बीमेड फ्रम्ड़ इस कर से नीचे दीगी है यह अब्जर्वेशन का लिए चीजा हमें पता चले फर्स्ट क्या है मोस्ट लेक्ट्र पॉस्ट्यू आलमीन तो पास्ट्यू अल्कली मैटल लाइक सोडियम पोटाशीम यह आगे मारे पास लाइक सोडियम पोटाशीम लिथियम उपाइड पीग पोजिशन हमारे पास अल्यमींट होंगे वह कर में पीक पोजिशन अकुपाई करेंगे यह की फास्टेट्मिंट ठीक है यह दो को पीग पोजिशन अकुपाई कर रहें अब सेकंड क्या कहता है लैस्ट्रो पास्टू डाइट इस अलकली अर्थ मैटर अलकलाइन अर्थ मैटर यह जो कौन से पोजिशन अकुपाई कर रहे हैं यह को पाई करें हमारे पास डिसेंडिंग पोजिशन कौन से डिसेंडिंग पोजिशन अकुपाई कर रहे हैं हमारे पास अलकली मैटर और लैस अलेक्ट्रो पास्टू मैटर और अलमींट अब नेक्स तर्ड स्टेटमिंट एंव twee मैटलायड मेटलाइड ह는 कोभ़ ऑफ घर ने करेंगे या दो मेटलाइड रिषण मेय का सब्सक्रम करेंगे यह हमंद पास गाउन करेंगे घर यहां गया हमारे position को पाई करेंगे کरव कर रूपा कौन सी position को पाई करेंगे ascending position यह देखू अपर जारी हमारे पास हुआ हम पही है यहान पही है ठीक है और इसी के basis पर इसी की चार observation के basis पर जो हमारे पास मेंडलिव थे उन्होंने उन्होंने नेक्स अटेम्ट ती प्राइडिक टेबल की और एलिमेंट स्कुल क्लासिफाई करने के लाथर मेयर्स कव स्लेबस में तो नहीं है इतना एनसी आर्टी में इसकी वांटू लाइन दी गई और ज्यादा कोई कंसेप्ट नहीं दिया गया नहीं 11 अधिया गया बस इसको हमारा पढ़ाने और बताने का मकसद यह था कि आपको थोड़ा सा बेसिक आइडिया हो जाए कि एक्शुल में लॉथर में यह करो में है क्या और क बस यह था कि इंक्रीजिंग ट्रॉमिक माज जो मार पास चेंज हो रही है वह क्या और यह चेंज इन वाडियों प्रियाडिकली हो रही है थैंक्स फो वाचिंग मी